ओलंपिक संघ के विशेष पैनल ने छह आंदोलनकारी पहलवानों के लिए एशियाई खेलों और विश्व चैंपियनशिप की चयन प्रक्रिया को सिर्फ़ एक मुकाबले की प्रतियोगिता करार दिया है। इन पहलवानों को अब दोनों प्रतियोगिताओं में भारतीय टीम में जगह बनाने के लिए सिर्फ़ ट्रायल के विजेताओं को हराने की ज़रूरत होगी। ये छह पहलवान हैं विनेश फोगाट, बजरंग पूनिया, साक्षी मलिक, संगीता फोगाट, सत्यव्रत काद्यान, जितेंद्र सिन्हा। आपको बता दें कि इन छह पहलवानों को न सिर्फ़ शुरुआती ट्रायल में हिस्सा लेने से छूट मिली है, बल्कि उन्हें वादा किया गया है कि वो 5 से 15 अगस्त के बीच ट्रायल के विजेताओं से भिड़ेंगे। गौरतलब है कि पहलवानों ने खेल मंत्रालय से आग्रह किया था कि उन्हें एशियाई खेलों के ट्रायल में अगस्त में हिस्सा लेने की मंजूरी दी जाए, क्योंकि भारतीय कुश्ती महासंघ के पूर्व अध्यक्ष बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ लंबे समय से चल रहे विरोध प्रदर्शन के कारण पहलवान अपनी तैयारी नहीं कर पाए थे। एडहोक समिति के प्रमुख भूपेंद्र सिंह बाजवा ने कहा कि 16 जून को पहलवानों को इस फैसले की जानकारी दी गई है। इस जानकारी के अनुसार इन पहलवानों का ट्रायल एशियाई खेलों और विश्व चैंपियनशिप के लिए संबंधित भार वर्ग के विजेताओं के साथ आयोजित किया जाएगा। भारतीय ओलंपिक संघ ने 16 जून को एशियाई ओलंपिक परिषद से संपर्क कर भारतीय कुश्ती टीम के लिए नामों के साथ प्रविष्टियाँ जमा करने की और 15 जुलाई की समय सीमा बढ़ाने की मांग की थी।